बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं ये बहुत ही मज़ेदार सा ब्राउनी के टेक्सचर वाला tea cake. बहुत ही मज़े का बना था। ये देखें, इसका टेक्सचर भी आप चेक करें, काफ़ी ये स्पॉन्जी है और इसका टेक्सचर भी ब्राउनी की तरह है। ये देखिए, अंदर से आपको पता चल रहा है ये कितना टेस्टी और सॉफ्ट लग रहा है। तो चलें शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले हम अपने पैन को ग्रीस कर लेंगे। आपके पास ये वाला पैन नहीं है तो आप जिसमें हम बर्फ़ जमाते हैं वो वाला बॉल ले सकते हैं, उसको अच्छी तरह से ग्रीस करेंगे और फिर इसमें हम बटर पेपर लगाएंगे, इसको भी हल्का सा ग्रीस कर देंगे। अब हमने पतीले को प्री हीट होने के लिए रख देना है। ये मैंने स्टैंड रख के इसको रख दिया, इसको 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। अब ये हम मैदा लेंगे, ये 2 कप मैदे के हैं, बिल्कुल लेवल करके लेना है, हमने बहुत ज़्यादा भर भर के नहीं लेना। और ये 1 कप है चीनी, इसको मैंने पाउडर फॉर्म में लिया है, आप लोगों ने भी पिसी हुई चीनी यूज़ करनी है। इसको छान लेंगे, पहले भी मैंने इसको एक दफ़ा छाना हुआ है, आप 2 दफ़ा अगर इसको छानेंगे तो काफ़ी फ्लफ़ी बनेगा। ये 4 टेबल स्पून है कोको पाउडर, 1/3 कप भी ले सकते हैं या 4 टेबल स्पून भर के आपने कोको पाउडर ऐड करना है। इसको भी छान लेंगे। आप अगर मैदे को और कोको पाउडर सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान के डालेंगे तो आपका cake काफ़ी फ्लफ़ी बनेगा। ये मैंने छान लिया। अब इसके अंदर डालेंगे हम 1.5 टीस्पून baking पाउडर और हाफ़ टी स्पून baking सोडा, इसको भी छान लेंगे। अब ये सारे मटेरियल को मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। ये चीनी के हल्के से पार्टिकल्स थे वो भी बाहर आ गए इसमें से। अब हम इस ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे एक दफ़ा, इससे ना, अ, cake का हमारा फ्लफ़ी सा बनेगा, इसलिए इसको मिक्स करना ज़रूरी होता है। इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम वेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये 1 कप है ऑयल का, ये मैंने सारी चीज़ें मेज़र करके डाली हैं। जब भी आप baking करें तो आप लोगों ने मेजरमेंट्स में ही डालनी है सारी चीज़ें। और ये वही सेम कप दूध का डालेंगे, 1 कप भर के। ये रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए सारी चीज़ें, ना ठंडी हो ना गर्म हो। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा आपने इसको ज़ोर ज़ोर से मिक्स नहीं करना, आराम से हल्के हाथ से मिक्स करेंगे इसको। ये देखिए कितना अच्छा सा बैटर बन चुका है। ये इस तरह से बैटर होना चाहिए, ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला हो ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। अब ये 2 अंडे मैं इसमें डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने इसमें वनीला एसेंस भी ऐड किया था हाफ़ टी स्पून, लेकिन वो क्लिप मुझसे रिकॉर्ड नहीं हुआ, तो आप लोगों ने ज़रूर ऐड करना है वनीला एसेंस, उससे अंडे वगैरह की स्मेल नहीं आएगी इसमें से। ये देखें जी, अब ये दोनों अंडे डाल के इसको फिर मैंने मिक्स किया है। इसको अब हम लोगों ने सिर्फ 3 से 4 मिनट के लिए मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना। इस तरह से cake में से सारी एयर निकल जाती है बैटर में से, तो फिर cake फ्लफ़ी नहीं बनता। जो मोल्ड मैंने रेडी करके रखा था उसमें फ़ौरन से हम लोग ये बैटर ऐड करेंगे। इसको एक ही स्पीड से डालना है।
बैटर आप लोगों ने एक ही स्पीड से ऐड करना है, ये नहीं कि कभी कम कभी ज़्यादा। इस तरह सारा बैटर हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको टैप टैप करेंगे ताकि इसके अंदर से जो एक्स्ट्रा एयर है वो निकल जाए। अब इसको हम प्री हीटेड पतीले में रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने थोड़े से चोको चिप जो होते हैं वो लिए हैं, उनको थोड़ा सा मैदे के साथ डस्ट करके इसके ऊपर डालना है। मैदे से डस्ट करने से ये फ़ायदा होता है कि ये नीचे नहीं जाते, ये ऊपर ही रहते हैं सरफेस के। अब इसको हम लोग कवर कर देंगे और इसको मैंने पचास मिनट पे लो, बिल्कुल लो फ्लेम पे हम लोगों ने स्टीम में रखना है ताकि cake अच्छी तरह से हमारा राइज़ हो जाए और कच्चा ना रहे अंदर से। ये देखें जी पचास मिनट हो गए हैं। अब ये देखें कितनी अच्छे तरीके से cake राइज़ हो गया और ये जो इसके ऊपर क्रैक्स आ गए हैं, ये क्रैक्स नहीं है, जो हमने चिप्स डाले थे वो ना मेल्ट हो गए हैं। अब ये छुरी से हम लोग चेक कर लेंगे, अगर तो छुरी बिल्कुल साफ़ आई तो इसका मतलब cake बिल्कुल पक चुका है। ये देखें जी हमारी छुरी बिल्कुल साफ़ है, इसका मतलब cake पक गया है। लेकिन अभी हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, फिर हम इसको बाहर निकालेंगे। ये इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अभी हम लोगों ने इसको डीमोल्ड नहीं करना, अभी आप लोगों ने इसको रख देना है। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा फिर हमने इसको डीमोल्ड करना है। ये cake ठंडा हो चुका है। अब छुरी की मदद से थोड़े से इसके किनारे छुड़वा देंगे। वैसे जब ये ठंडा हो जाता है तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है। अब ये टिन को खोल के तो इसको हम रिमूव कर लेंगे। अब ये देखें ये बहुत इजीली इसके ऊपर से उतर जाएगा। इसका हम कवर भी उतारेंगे और जो हमने बटर पेपर लगाया था वो देखते हैं हमारा उतरता है कि नहीं। ये देखें बहुत इजीली हमारा बटर पेपर भी उतर गया इसके ऊपर से। अभी देखें cake कितना सॉफ्ट है, इसका ब्राउनी वाला टेक्सचर है क्योंकि हमने मैं तकरीबन तकरीबन ब्राउनी वाली रेसिपी यूज़ की है सारी। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसको आप चाय के साथ खाएं, ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर चॉकलेट गनाश भी बना के डाल सकते हैं। ये मेरे पास एक फूल पड़ा हुआ था, मैंने इसको इससे डेकोरेट कर दिया है। और आप लोग इसको ना किसी वो जो होता है क्लिंग फिल्म होती है उसके साथ आप इसको रैप करके रख देंगे तो ये फिर आप इसको फ्रिज में रखें तो ये ड्राई नहीं होगा। फिर आप लोग इसको पंद्रह दिन भी चला सकते हैं। ये देखें अंदर से इसका स्पंज कितना अच्छा है, काफ़ी ये फ्लफ़ी बना है ये, और ये देखें कितना सॉफ्ट है ये अंदर से। तो आपको रेसिपी पसंद आई तो आपने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है। और मैं आऊँगी किसी अच्छी सी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।